नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, यदि अगर आपके क्षेत्र में कोई ऐसा लड़का हो जो होनहार हो, शांत हो और जिसकी तारीफ ही की जाए और यहाँ तक कि उसके उदाहरण भी दिया करे, उसके मिसाल भी दिया करे, और ऐसे लड़के की किसी सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है तो उस क्षेत्र के ज़्यादा से ज़्यादा और सभी लोगों की जो निगाहें होती है वो हमारी न्याय व्यवस्था पे, न्याय प्रणाली पे होती है कि किस तरीके से आखिर उस व्यक्ति को न्याय मिलेगा। लेकिन चंद्रपुर के घुग्घुस पुलिस स्टेशन अंतर्गत जो हसन सिद्दीकी की दुर्घटना में मृत्यु हुई, उसे न्याय कैसे मिलेगा, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल बना हुआ है, क्योंकि जिस ड्राइवर जिसको आरोपी बनाया पुलिस ने, उसका मेडिकल नहीं किया गया।
त्याचं मेडिकल करण्यात आलं नव्हतं. मेडिकल तो पिला नव्हता आणि त्याबद्दल द दिसत होतं.
चश्मदीद बताते हैं कि जो ड्राइवर था वो हमेशा ड्रिंक करके ही गाड़ी चलाता था और हमेशा ड्रिंक किया करता था। लेकिन होनहार पुलिस, जो घुग्घुस के होनहार पुलिस है, उनके होनहार कारनामे इतने अच्छे हैं कि उस उन्होंने आरोपी का मेडिकल ही नहीं किया, सिर्फ ये तय कर दिया कि उसके आव भाव से, हुलिया से लग नहीं रहा था कि ड्रिंक करके है, और इसलिए उसी दिन, जिस दिन मृत्यु, उसी दिन शाम को साढ़े पाँच बजे के आसपास उस आरोपी को सूचना पत्र देके छोड़ भी दिया जाता है।
इस संबंधित हमारी बातचीत उप विभागीय अधिकारी सुधीर नंदनवार से हुई। उन्होंने बताया कि इस केस के जो आईओ थे वो बदल चुके हैं, इस केस की ठीक तरीके से जांच पड़ताल होगी और उन्होंने बताया कि खुद इस पे वो पर्सनली ध्यान दे रहे हैं।
दोस्तों, हसन सिद्दीकी, मृतक हसन सिद्दीकी इतना अच्छा लड़का था, इतना होनहार था कि उसके जब उसे कब्रिस्तान लेके जाया लेकर जा, जाया जा रहा था तो उस दिन बताया जाता है कि लगभग ढाई हज़ार से तीन हज़ार लोग उसके जनाजे में कब्रिस्तान के लिए उपस्थित थे। और ख़ास बात यह है कि हसन सिद्दीकी की दुर्घटना से मृत्यु 21 अप्रैल यानी कि ईद के दिन ही ये मृत्यु होती है। सबकी सिंपैथी हसन सिद्दीकी से है और सभी चाहते हैं कि पुलिस निष्पक्ष कार्रवाई करे। पीआई आसिफ रज़ा और यहाँ के एसपी, इन सब से काफ़ी उम्मीदें हैं और कुछ नहीं तो एसपी कम से कम ऐसे अधिकारियों पे कार्रवाई करे, उन्हें निलंबित करे। यही चर्चाएं घुग्घुस जैसे क्षेत्र में चल रही हैं। अगले अपडेट के साथ हम आप तक उपस्थित होंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।